Hello friends, I am Indrajeet and you are very welcome my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय की EMRS अड़तीस हज़ार चार सौ अस्सी पदों पर इसका जो नया नोटिफिकेशन है, रिक्वायरमेंट है, वो जारी हो चुका है। इसके सिलेबस से संबंधित बात करूंगा। इस सभी पोस्ट है, जितनी भी पोस्ट है, सभी पोस्ट का जो सिलेबस है, examination pattern है, इसकी जानकारी देने वाला हूँ। क्या examination pattern रहेगा, तो आप लोगों को इस वीडियो में सिलेबस से संबंधित यानी कि एग्ज़ाम में क्या-क्या पूछा जाएगा उससे संबंधित इस वीडियो में आपको जानकारी दूंगा। नोटिफिकेशन डाउनलोड करूंगा सबसे पहले, ओके। और यहाँ पर हाई लेवल से लगाकर यानी कि प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल से लगाकर स्वीपर, चौकीदार, ओके, ये लो लेवल तक की जो वैकेंसी है वो निकाली गई, यानी कि दसवीं पास तक कैंडिडेट है इस वैकेंसी में बम्पर भर्ती जो निकाली है इसमें फॉर्म भर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले नोटिफिकेशन की ओर चलूँगा, ओके, थोड़ी डिटेल दूंगा, उसके बाद मैं आप लोगों को सिलेबस से संबंधित जानकारी दूंगा। अगर ये नया नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, यहाँ जा कर के ये जो रिक्वायरमेंट है, नोटिफिकेशन है, इसे डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर इस वेबसाइट पर आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं रिक्वायरमेंट का एक ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं requirement rules of EMRS staff. तो यहाँ पर क्लिक करके ये जो नोटिफिकेशन इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। वेबसाइट पर इसका नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था दो जून दो हज़ार तेईस को, ओके, दो जून दो हज़ार तेईस को इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ये रिलीज़ किया गया था। पदों की बात करूँ तो दोबारा रिपीट करूँगा, अड़तीस हज़ार चार सौ अस्सी पद निकाले गए हैं, भारी संख्या में भर्ती है। यह नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं कितने पद हैं, principal, vice principal, TGT, PGT, art teachers, music teachers, okay, यहाँ पर physical teachers, librarian, counsellor, staff nurse, hostel warden, accountant, senior assistant, junior assistant, canteen assistant, driver, electrician cum attendant, lab attendant, garden, cook, mess helper, चौकीदार और स्वीपर। अब इनका सभी का जो नोटिफिकेशन है आप देख सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, ओके। आप सिलेबस से संबंधित क्या एग्जाम में पूछा जाएगा, examination pattern आप देखिएगा। उससे पहले मैं आप लोगों को कुछ जानकारी और दूंगा। इसके ऑनलाइन फॉर्म है अभी स्टार्ट नहीं हुए, आज ग्यारह जून हो चुकी है और अभी तक इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए। जैसे इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होते हैं तो इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है, इसका वीडियो है, वो शेयर कर दूंगा आपके साथ, ओके। तो सबसे पहले यहाँ पर जो सिलेबस है वो देख लीजिएगा। यहाँ पर examination pattern यानी कि सिलेबस मैंने ओपन कर लिया है। सबसे पहली पोस्ट हमारे सामने आती है प्रिंसिपल की। प्रिंसिपल में यहाँ पर देखिए एक सौ साठ।
जो नंबर के जो प्रश्न पत्र यहाँ पर रहेगा आपका ऑब्जेक्टिव टाइप। इंटरव्यू में चालीस मार्क का जो रहने वाला है प्रश्न पत्र, तीन घंटे का पेपर आपका रहने वाले वाला है, एक सौ अस्सी मिनट का यहाँ पर समय दिया गया है। ओके, सीबीटी एग्ज़ाम का यहाँ पैटर्न है, आप देख सकते हैं। एक सौ साठ अंक का जो प्रश्न पत्र यहाँ पर आपका रहने वाला है प्रिंसिपल का। ओके, ये जो सिलेबस है फ्रेंड्स, मैं दोबारा रिपीट करूँगा, ये प्रीवियस ईयर यानी कि 2021 में जो वैकेंसी निकाली गई थी ये उसका सिलेबस है। अभी तक की जो नई वैकेंसी निकाली है इसका सिलेबस नया नहीं आया, लेकिन मेरे ख्याल से अभी तक कोई बदलाव नहीं होगा। इसी के अनुसार सेम टू सेम सिलेबस इस वर्ष भी यानी कि 2023 में भी सेम टू सेम सिलेबस इसी प्रकार से आएगा। अगर कुछ नया बदलाव होता है तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, लेकिन आपको इसी पिछले सिलेबस के अनुसार ही आपको पढ़ाई करना है। ओके, तो यहाँ पर पहली पोस्ट आप देख सकते हैं प्रिंसिपल की है। जनरल इंग्लिश के जो प्रश्न रहेगी यानी कि सामान्य इंग्लिश के जो प्रश्न रहेंगे दस प्रश्न रहेंगे, सामान्य हिंदी के दस प्रश्न रहेंगे, जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के दस प्रश्न रहेंगे, रीजनिंग के दस प्रश्न रहेंगे। ओके, यहाँ पर जो कंप्यूटर के जो प्रश्न रहने वाले वह दस प्रश्न रहेंगे, और जो मैथ्स के प्रश्न रहेंगे यानी कि गणित के जो प्रश्न रहेंगे दस प्रश्न रहेंगे, अपनी एकेडमी के जो प्रश्न रहेंगे तो तीस प्रश्न रहेंगे, और एडमिनिस्ट्रेशन फाइनेंस के जो प्रश्न रहेंगे यहाँ पर सत्तर प्रश्न रहेंगे। एक सौ साठ अंकों का जो प्रश्न पत्र है वो रहने वाला है। पहली पोस्ट हो गई। अगली पोस्ट आती है हमारे सामने वाइस प्रिंसिपल की, एक सौ साठ अंकों का जो प्रश्न पत्र रहने वाला है सेम टू सेम। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान्य इंग्लिश के दस प्रश्न रहेंगे, हिंदी के दस प्रश्न रहेंगे, जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के दस प्रश्न रहेंगे, रीजनिंग के दस प्रश्न रहेंगे, कंप्यूटर के जो दस प्रश्न रहने वाले, मैथ्स के दस प्रश्न रहेंगे, एकेडमी के यहाँ पर साठ प्रश्न रहेंगे, एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंस के जो चालीस प्रश्न इसमें रहने वाले, कुल यहाँ पर एक सौ साठ प्रश्न है वो रहने वाले। ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव यानी कि पच्चीस, ज़ीरो पॉइंट पच्चीस अंक का जो नेगेटिव मार्किंग है यहाँ पर रहने वाला है। दोबारा रिपीट करूँगा, EMRS की जो वैकेंसी निकाली है, ओके, जो ये वैकेंसी निकाली गई है इसमें ज़ीरो पॉइंट पच्चीस का नेगेटिव मार्किंग है वो रहने वाला है। ओके, एक अंक यहाँ पर देख सकते हैं, एक mark shall be awarded to every correct answer zero point twenty five mark. Okay, अब पीजीटी की बात करूँगा। पीजीटी में भी एक सौ साठ प्रश्न रहेंगे, सामान्य इंग्लिश के जो दस प्रश्न रहेंगे, सामान्य हिंदी के दस प्रश्न रहेंगे, जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के दस प्रश्न रहेंगे। ओके, और यहाँ पर जो देखिए जो मैथ्स के आपके प्रश्न हैं वो पंद्रह प्रश्न रहने वाले हैं। यहाँ पर कुछ बदलाव दिया है, पीजीटी का यहाँ पर थोड़ा अलग रहने वाला है, टाइमिंग सेम रहेगा। ओके, यहाँ पर आपका तीन घंटे का जो प्रश्न पत्र है वो रहेगा।
कंप्यूटर के पाँच प्रश्न रहेंगे। ओके, जो आपके मैथ्स के हैं, यहाँ पर टेक्निकल एप्टीट्यूड के जो प्रश्न रहेंगे वो बीस प्रश्न रहेंगे। सब्जेक्ट का जो नॉलेज है, जो भी आप सब्जेक्ट में आप अपना फॉर्म फिल करेंगे तो उसके जो अस्सी प्रश्न हैं यहाँ पर रहने वाले। टीजीटी की बात करेंगे, एक सौ अस्सी यहाँ पर अंक प्रश्न पत्र रहने वाला है, अंकों का जो प्रश्न पत्र रहने वाला है, तीन घंटे का पेपर है। सामान्य ज्ञान के इंग्लिश के दस प्रश्न रहेंगे, सामान्य हिंदी के दस प्रश्न रहेंगे, सामान्य ज्ञान एवं करंट अफेयर के दस प्रश्न रहेंगे। मैथ्स के यहाँ पर एनाल एबिलिटी और जो न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें तो एनालिटी जो कुछ प्रश्न रहेंगे तो सामान्य ज्ञान के और सामान्य मैथ्स के जो प्रश्न रहेंगे यहाँ पर दस और पंद्रह प्रश्न रहने वाले। कंप्यूटर के जो बात करूँ तो ज़ीरो पॉइंट फाइव प्रश्न रहेंगे। टेक्निकल एप्टीट्यूड की बात करूँ तो बीस प्रश्न रहेंगे। सब्जेक्ट की बात करूँ यहाँ पर सौ प्रश्न रहने वाले। ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव का जो नेगेटिव मार्किंग है सभी में रहने वाले। आप जितनी कोई से भी पोस्ट में फॉर्म फिल करेंगे आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो रहने वाली है। किसी भी पोस्ट में फॉर्म फिल करें, ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव की नेगेटिव मार्किंग है यहाँ पर। जब भी यह वैकेंसी निकाली जाती है तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है वो रहती है। अब मैं फ्रेंड्स ग्रुप सी वाली पोस्ट की बात करूँगा, जिसमें मेस हेल्पर, चौकीदार, स्वीपर, सी ग्रुप की जितनी भी पोस्ट है, सी और डी ग्रुप की जितनी भी पोस्ट है उनके सिलेबस से बात करूँगा, क्या क्या पूछा जाएगा। आप देखिए फ्रेंड्स, जो ग्रुप सी और ग्रुप डी के पद है, जिसमें mess helper, driver, electrician, plumber, sweeper, चौकीदार, जितने भी पद हैं जो ग्रुप सी और डी के पद हैं, इनका यहाँ पर सिलेबस आप देख पाएंगे। हाई स्कूल स्तर के जो प्रश्न पत्र आपका है वो रहने वाला है, यानी कि दसवीं के जो प्रश्न पत्र है, यानी कि जो दसवीं का सिलेबस है उसी प्रकार से आपका जो दसवीं स्तर का प्रश्न पत्र है वो आपका रहने वाला है। यहाँ पर जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, जैसे इसका सिलेबस से संबंधित नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। यह जो नोटिस है ये पिछला है, यानी कि 2021 का है, जब वैकेंसी निकाली थी। ओके, अभी तक इसके ये डिटेल नहीं आई कि फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, ये जानकारी अभी तक नहीं आई है। वेबसाइट पर इसका नोटिफिकेशन नहीं जारी हुआ है। सिर्फ वेबसाइट पर कितने पद है, कहाँ पर है, ये चीज़ें आई है, इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है। सिर्फ सिलेबस से संबंधित बात करूँ तो आपका जो सी और डी लेवल के पद है, दसवीं लेवल के प्रश्न पत्र रहेगा, बहुत ही सामान्य प्रश्न पत्र रहेगा, इजी रहेगा, जिसमें सामान्य बुद्धिता और तर्क के जो प्रश्न रहेंगे, ओके, लगभग बीस प्रश्न रहेंगे। सामान्य ज्ञान और सामान्य जो जागरूकता के बीस प्रश्न लगभग रहेंगे। कुल यहाँ पर सौ प्रश्न रहेंगे। ओके, प्राथमिक यहाँ पर गणित के प्रश्न रहेंगे, अंग्रेजी और हिंदी के जो प्रश्न हैं वो रहने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, तो कुल सौ अंकों का जो आपका प्रश्न पत्र रहेगा, सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये पिछला आप देख पाएंगे अस्सी का है, तो यहाँ पर ओके बढ़ा कर दिया जाएगा, पच्चीस पच्चीस के जो प्रश्न पत्र है इस बार कर दिए जाएंगे। यानी कि प्रश्नों की बात करूँ तो ओके यहाँ पर एक प्रश्न एक अंक का रहेगा, कुल सौ प्रश्न रहने वाले आपके। ओके, जैसे इसका ऑप्शन नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you friends.